तो काईसर आज हम निकल चुके अपने दोस से मिलने के लिए मेरा अभी अभी थोड़े दुनों पहले एक नया नया दोस बनाए उस से मैं मिलने चारो आज हम साथ में जूले जूलेंगे बहुत जादा मसा ऐगा आपको भी मेरे नय नय दोस से मैं मिल वाता हूँ बस हम वहाँ पर पहुचने वाल है और ये रहा मेरा नया नया दोस्त काइजर मिलिए मेरे नए नए दोस्त वैनम से अरे फ्रैंकलिन भाई कितना ज़ादा लेट कर दिया तुमने अरे हाँ यार तुमको तो पता ये लॉसेंटोस में कितना ज़ादा ट्रैफिक होता है चलो चूले जूलते अरे फ्रैंकलिन भाई मैं क्या बोल रहा था चूले जूले का प्लैन हम कल मनाएंगे आज तुमारे घर पर चलते हैं तुमारे घर पर मजे करेंगे मेरे घर पे मेरे घर पे तो कुछ भी नहीं है क्या करोगे अरे मैंने तुमारा घर आज तक नहीं देखा और मैंने सुना है तुमारे पास magic drawing board है उसमे जो भी बनाते तो वो real life मैं जाता है हाँ मेरे पास है तो सरी पर इसको किस ने बता दिया अरे फ्रेंकिन भाई अपने इस प्यारे दोस्त को मैजिक बोड यूज नहीं करने दोगे मैं तो तुमारा कितना अच्छा दोस्त हूँ अरे क्या अच्छे दोस्तो कली तो मिले हो तो मुझे अरे तो कल और आज में चोईस घंटे हो गए सोचो हम 20 घंटे हजा दोस्ते चलो ना फ्रेंकिन भाई मुझे वो मैजिक बोड देखना है अरे काई सार ये इतना जादा बोल रहा है मुझे तो कुछ डाल में काल लग रहा है अरे फ्रेंकिन भाई चलो ना अच्छा ठीके ठीके चलो मैं तुम्हें लेके चलता हूँ अब ये इतना बोली रहा तो उसको लेके चल लेते हैं क्या ही करेगा अरे फ्रैंकिन भाई बहुत बहुत शुक्रिया अरे आँ कोई बहुत नी तो काईस हमारा जूला जूले का प्लान यहाँ पर कैंसल होगा है मैंने वीच पर बहुत सारे जूला जूलेंगे पर हमारे वैनम दोस्त को हमारा मैजिक बोड देखना है तो काईजर फड़ा बड़ से इसको अपना मैजिक ड्राइंग बोड दिखाते है अरे वैनम मैजिक बोड देखने के बाद क्या करेंगे magic board देखने के बाद तुम जिन्दा रहोगे तब ना है क्या मूल रहा है अरे मैं तो मजा कर रहा हूँ magic board देखने के बाद हम खाना खाने चलेंगे खाना खाने चलो मजा है का चलो घर चलते जल्दी से तो guys अभी हमारे ने ने दोस्त के साथ हम आच चुके अपने घर पे चलो फड़ा फट उसको पूरो कपोगा घर दिखाते अरे Franklin मुझे तुम्हारा घर नहीं देखना मुझे magic drawing board देखना है अरे तुमने तो मोला था तुम्हें मेरा घर देखना है घर तो में बाद में देखना है पहले मुझे drawing board देखना है अच्छा ठीक है आजा इसको फड़ाओ पर जे drawing board दिखा दे यह पताने क्या हो रहा है मुझे समझ या रहा मुझे कुछ तो घर बर लग रही है पहले इसने बोला कि इस तो मेरा घर देखना है अब यह बोल रहा है मेरा magic board देखना है चलो इसको लेगे जलते है आजो फेनम यह रहा मेरा magic drawing board अरे वाँ यह तो वोई drawing magic board है ना हाँ यह वोई drawing magic board है जिसमें कुछ भी बनाते हैं वो real life में आ जाता है अरे फ्रेंक्लीन क्या मैं इस पर कुछ बना सकता हूं क्या बना रहे तुमको अरे तुम्हारी ने सर्प्राइज है बना लो गया अच्छा ठीक है बना लो थैंक्यू फ्रेंक्लीन अब इसे पता चलेगा इसने कितनी बड़ी गलती करी है अरे क्या बोल रहे हूं अरे कुछ ने कुछ नी रुख जाओ मैं अपने ड्राइंग कंप्लीट करके दिखाता हूं इस फ्रेंक्लीन को बता चलेगा मैंने इसका ये मैजिक बोर्ट क्यों लिए मैं इत्ते टाइम से वेट कर रहा था इसका दोस्त बनने की ताकि मैं इसका मैजिक बोर्ड γै अब मैं इसका मैजिक बोर्ड कर सकता हूं एक बार मेरी डॉइंग कंप्रीट हो गई तो फ्रेंक्लीन को बहुत ही जादा अफसोस होने वाला है उसने मुझे ये यूज क्यों करने दिया अरे वैनम दुना चल्दी करना अरे फ्रेंक्लिन मेरे प्यारे दोस्त थोड़े रुको तुम्हें बहुत ही बड़ा सर्प्राइस मिलने वाला है इस फ्रेंक्लिन को ऐसा सर्प्राइस पर मैं उसका दोस नहीं हूँ, मुझे उसका मैजिक बोर्ड यूस करना था, इसलिए मैं उसका दोस बनाऊू, इस मैजिक बोर्ड को यूस करने के बाद मैं पूरे लॉस सेंटोस पे राज करूंगा, हाँ हाँ, चलो वड़ावट से मेरी ट्रॉइंग को कम्प्लीट करते हैं मैं यहाँ पर बना रहा हूँ Venom Zombies फ्रेंक्लिन को मत बनाना कि मैं यहाँ पर Venom Zombies बना रहा हूँ वरना वं मुझे करने नहीं देगा मैं पूरे Lost Centros पर राज़ करना चाता हूँ और उसके लिए मैं यह सब कर रहा हूँ फ्रेंक्लिन को भी कुछ नहीं पता और नहीं कभी कुछ पता चलेगा जब तक मेरी ट्रॉइंग कंप्लीट नहीं हो जाती और एक बार मेरी ट्रॉइंग कंप्लीट होता ही मैं इस पूरे मैजिक बोट को डिस्ट्रॉइ कर दूँगा मुझे तंग ना करे और मैं पूरे लोसेंटोस पे राज करूँगा इसके खतरनाख खतरनाख दाथ और यहाँ पर लंबी सी जीब और इसकी होगी तीन-तीन मुंडिया इसके भी खतरनाख खतरनाख दाथ और एक और लंबी जीब इसका नाम होने वाला है Zombie Venom और ये Zombie Venom ऐसा वायरस पहलाएंगे जिस लोग को भी ये काटेंगे वो लोग भी बन जाएंगे Zombie Venom Franklin तुम बस देखते रहो तुमारे साथ क्या होने वाला है ट्राइंग तो मेरी कंपलीट हो गई अब बड़ावट से इसमें कलर कर देता हूँ सबसे पहले मैं इसके अंदर डार्क कलर करने वाला हूँ पूरा पूरा डार्क मेरा वेनम बहुत डार्क होने वाला है हाह हा और फिर मैं इसके अंदर लाल कलर करूँगा ताकि ये बहुत ही खतरनाक लगे पूरे लोस सेंटोस में वाइरस फैलेगा वेनम जॉम्बी वाइरस हा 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 इसके मूँ भी लाल इसके चीप भी लाल इसके दाद भी लाल इसकी आके लाल सब लाल कर दूँँगा हा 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 आकिरकार मेरा जॉम्बी बन गया अब मैं इसके वाइरस बनाऊंगा जो कि पूरे लॉस सेंटोस में फैलेंगे और लॉस सेंटोस को तबाह करेंगे यह मेरे वाइरस सिर्फ मेरी बात सुनेंगे और पूरे लॉस सेंटोस को तबाह करेंगे और फिर मैं लॉस सेंटोस पर राज करूंगा अब वाइरस में भी कलर कर देते हैं लाल लाल वाइरस और ऐसे वेनम जॉम्बी मुझे चाहिए पूरे सौ ताकि हम चल दी जर चल दी पूरे लॉस एंटॉस में कभजा कर सके इसका नाम होगा वेनम जॉम्बी हाँ हाँ franklin मेरी ड्रॉयिंग कंफिलिट हो गई क्या तुमने क्या बनाया पूज दो कुछ देखे निरा अपने पीछह तो देखाओ पीछे मेरे पीछी यह कर चीजे और यह मैरे अपने हातोंसे बनाया है और यह पूरे लॉस से टॉस में मेरे सारे वैनम जॉम्बी को का का के का का के उनको भी वैनम जॉम्पी बना देंगे अरे वैनम तुमने ये क्या कर दिया तुमने मेरे से पूछा मेरी मैं तुम्हारा दोस्त हूँ दोस्त काई का दोस्त तुम मेरे दोस्त नहीं हो मैंने तुम्हें दोस्त इसलिए बनाय ता कि मैं तुम्हारा ये मैजि बोड़ को भी भोड़ दूगा ये ले ये ले तोड़ दूगा बोड़ दूगा अरे तुम ने ये का कर दिया मेरा मैजिक बोड़ तोड़ दिया मैंने तुम्हारा मैजिक बोड़ तोड़ दिया ताकि तुम ऐसा कुछ ना बना पाओ जिससे मेरे वैनम जॉम्बी मर सके अब वाइरस दिखा दो पूरा लॉसेंटोस मेरा गुलाम बनना चाहिए और सबसे पहले शुरुआत करो इस फ्रेंक्लिन से मैंसे नहीं चुड़ूगा नहीं वैनम तुम मेरे से ऐसा नहीं कर तकते मैं तुम्हारा दोस्त हूँ ना तो तुम मेरे कभी दोस्त ही ना कभी दोस्त बनोगे खा जाओ इसको अवे तेरी तो ऐसी की तैसी निकल यहां से बागो यहां से अरे काईसर ये वैनम का फच्चा तो एक विलन निकला मैंने सोचा थे ये मेरा दोस्ट बनेगा पर ये तो विलन निकला इसने एक नया वायरस बना दिया है वैनम जॉम्बी वायरस और ये पूरे लॉस सेंट टॉस में फैलने वाला है अरे मुझे कुछ करना पड़ेगा क्या करू क्या करू अभी फिलाल तो मुझे घर के अंदर कहीं पे छुपना पड़ेगा अगर इन वैनम जॉम्बी ने मुझे देख लिया तो मेरी तो बारा बजने वाली है मैं क्या करू क्या करू अरे कैजर मेरा magic board भी तूट चुका है मैं कुछ नहीं कर सकता मैं इस venom से लडाई भी नहीं कर सकता मैं इसके सामने बहुत ही कमजोर हूँ जाओ मेरे venom zombies इस पूरे लॉसेंटोस में फैल के पूरे लॉसेंटोस की बारा बजा दो तो काईजर अभी आप देख सकते हो मैं अपने खर की बालकनी में चुपावा हूँ और हर जग है वैनम जॉम्बीज मुझे दिकाई दे रहे लगता है इनकी जन संक्या पहले से बहुत जादा बढ़ चुकी है इन्होंने आसपास के सारे के सारे लोगों को वैनम जॉम्बीज में कनवर्ट कर दिया है मुझे समझ नहीं आ रहा क्या करूँ मेरा मैजिक बोर्ट भी तो टूट चुका है रूच और टीवी चला के देखते हैं क्या चल रहा है लॉस सेंटोस में ब्रेकिंग निउस लोश सेंटोस में फैला गंदा गंदा वाईरस लोश सेंटोस के सभी लोग बनते चा रहे हैं Зॉम्बी वैनम पूरे लोश सेंटोस को ये तबाह कर रहे हैं हमें कोई तो बचाओ सारे के सारे मिलीटरी वाले आई थे और उन्हें बूला था लोस सेंटोस को बचाएंगे इन सारे कदरनाख वेनम से सारे के सारे मिलिटरी वाले खुदी वेनम बनके लोस सेंटोस वालों को वेनम जॉम्बी बना रहे लोस सेंटोस के आलत बहुत खराब है अगर आप अभी तक जिन्दा है तो सोच लीजिए थोड़ी देर में आप भी वेनम जॉम्बी बनने वाले काईसर मुझे पता ही था ये सब होने वाला है ये वायरस बहुत ही जाधा तेजी से फैल रहा है काईसर मिलिटरी वाले भी नहीं रोकनी भाए सारे के सारे मिलिटरी वाले खुदी वेनम जॉम्बी बन चुके अब मुझे समधन रहा ये क्या होगा इस लॉस सेंटोस को मुझे कैसे भी करके बचाना पड़ेगा पर कैसे बचाऊंगा अगर मुझे लॉस सेंटोस को बचाना है तो मुझे नया मैजिक बोट जई होगा और नया मैजिक बोट कहां से मिलेगा वह अभी मैं गूगल से पता करने वाला हूं चलो फड़ावट से देखते हमें नया मैजिक बोट कहां से मिलने वाला है तो काई सर अभी हम गूगल पाचुके हमें पता करना है कैसे हम बना सकते वह ड्राइंग मैजिक बोट तो हम यह सबस्क्राइब अपना बना सकते और फिर उसके बाद हमारा ड्रॉइंग मैजिक बोर्ड तैयार हो जाएगा तो काये सर अब मुझे पता चल चुका है मुझे कहां से मिलने वाला है अपना नया नया ड्रॉइंग मैजिक बोर्ड अभी में जाने वाला वही लेने और यहां बर कितने सारे जॉम्भी जे इन सब को मुझे मारना पड़ेगा यह बहुत ही जाथ है एक सगें मैंने मार करो अरे मैं तो भूल की बच्चे को सबक सिखा सकूँ चलो पड़ावड से चलते हैं तो काईसर गूगल के हिसाब से वह मैजिक ड्राइंग बोर्ड हमें मिलेगा मीटियोरीड में और मीटियोरीड की बारिश मैं तो करा ने सकता हूं इसलिए मैं जाने वाला हूं डॉक्टर स्ट्रेंज के बास वो ही एक है जो की मेरी मदद कर सकता है और वो इस पहाड के उपर रहते तो मुझे पहले पहाड पर जाना पड़ेगा उसके बाद मैं डॉक्टर स्ट्रेंज को बोलूँ है की मेटियोरीड की बारिश करा दे ताकि मैं अपना नया मैजिक ड्राइंग बोर्ड आपने से बन लाया है कर पर कोई बात भी हम उससे अपना बतलब्ला जरूर लेंए और अब यम यहाँ पर आचुके जहां पर डॉक्टर स्ट्रेंज रहता है और आप आप सामनें लहां जूप्तर श्ट्रेंज आ चुका है बतानी कौन से यहां पर एठकी मंत्र उन्तर पढ़ रहा है ड सब पता रहता है अगर तुम्हें सब पता रहता है तो तुम्हें यह भी बता होगा कि अगर यहां पे मीटियोनेट्स की बारिश हो जाए तो मुझे रवाप में से मैजिक ड्राइंग बोड मिल जाएगा फिर उससे में उस वैनम की बच्चे को हरा दूँगा उड़ी बाबा वो तो वैनम को मैजिक बोड देने से पहले सोचा चीह था ना अरे मुझे थो ना पता था वो ऐसा निकलेगा मुझे लगा मेरा इतना अच्छा दोंस्ते वो ऐसा कुछ निकरेगा पर उससे तो पूरे लॉस सेंटोस की बारा बजा दी पूरी बाबा ठीक है मैं तुमारी म इस बच्चे के मुँपे मारो कोई आइसक्रीम बुड़ी में लो चालो गई और काईसर अभी आप देख सकते हो मेटिरेट की बारिस यहां पर चालो हो चुकी है और मुझे फटावपर से मेटिरेट डूनना पड़ेगा जिसको मैं तोड़के अपना खदरनाक सा मैजिक प को पेपर निकाल सको चलो काईसर फटावपर से यहां पर लेंड कर लेते और डॉक्टर स्ट्रेंज पोला था इसके बाद जो भी होगा मुझे देखना पड़ेगा इसके बाद क्या होगा एक बार मुझे मेरा ड्रॉइंग पेपर मिल जाए फिर तो मैं किसी कोई ने छोड टो क्या चीए इसको मुझे लगता है और यूज ने पड़ेगा यह ले ब्लास्ट हो जा इसको मुझे कैसे भी करके खोलना पड़ेगा अग्या निकाईसर मुझे लगता है यह नहीं कुलने माला जब तक आप वीडियो को लाइक कर दो अट रेल को सबस्राइब नी करूग और लोज सेंटोस ही खतम हो जाएगा चल्दी चल्दी लाइक और सबस्क्राइब करते हैं उसको फड़ा पट चेक खोलते हैं और काईजर यह मेटिरोड यहाँ पर खुल चुका है और आप देख सकते हो हमारा ड्रॉइंग पेपर यहाँ पर आ चुका है तो काईजर आखिर क इसके अंदर रख लेंगे बहुत ही जादा जरूरी है डॉक्टर स्ट्रेंज यहाँ से गायब हो चुका है अपन में यहाँ से निकलते हैं रहे मरने वालो पक्का मरूंगा बच्चा मेरे को हाथ में पेपर है वो कई जाना ने चाहिए मेरी काड़ी कहां पर जा रही है चल उसने अपना असली रंग दिखा दिया अब मैं दिखाऊंगा कि मैं कितना खतरनाक हूँ चलो गाईजर फड़ा फट से अपना बोर्ड बनाते हैं हाँ हाँ मुझे लगा था वो ड्रॉइंग बोर्ड हमेशा के लिए खतम हो जाएगा पर इन खतरनाक मीटेरोइट्स को तो अब इसमें मैं ऐसा कुछ बनाऊंगा जिससे मैं दुनिया का सबसे खतरनाक वेनम बनने वाला हूँ हाँ हाँ मेरे सारे वेनम जॉम्बी तैयार हो जाओ हम लोस सेंटोस में नहीं पूरी अर्थ में राज करने वाले हैं बस मेरी ड्रॉइंग देखते रहो अब इस पूरे लोस सेंटोस को बताना पड़ेगा कि वेनम कितने खतरनाक होते हैं इस बार मैं कुछ ऐसा बनाने वाला हूँ जो कि इस पूरे लोस सेंटोस को शौक कर देगा और हम सारे के सारे वेनम मिलके लोस सेंटोस पर राज करेंगे मैं कोई चोटा मोटा वेनम नहीं बनाने वाला इस बार बहुत खतरनाक venom बनने वाला है। जो की Los Santos में राज करेगा, साथ में पूरे अर्थ पर राज करेगा। इतना खतरनाक venom इस बार मैं बनाने वाला हूं। हमने अपना venom zombie virus वैला के, पूरे Los Santos को तो venom zombie में convert कर दिया। अब हमें पूरी अर्थ को convert करना है तो उसके लिए कुछ खतरनाक बयानना पड़ेगा उस meteorite की मदद से ये सब होने वाला है ये हमारे venom monster के दाद बन गए यहाँ पर होंगे उसके हाथ और उसके पहलों का तो क्या ही कहना बहुत ही खतरनाक और इसकी पीट पर पूरे के पूर स्पाइक्स होने वाले क्योंकि ये बनने वाला एक वैनम गोडजिला ऐसा दुनिया में ना हुआ है ना होगा क्योंकि ये बनने वाला है वैनम गोडजिला सबसे खतरनाक सबसे पहले हम इसको कलर करने वाले कलर करने के बाद ही हम इसको खतरनाक बना पाएंगे और हमेशा क करने वाले यह बहुत ही खतरनाक लगने वाला है एक बार यह रियल लाइफ में आ जाए फिर पूरे अर्थ में सरिफ हमारा ही नाम चलेगा वेनम्स गॉड्जिला वेनम्स गॉड्जिला और इसके पैलों को भी हम ब्लू कर देंगे और उसके सामने कोई नहीं टिकने वाला एवेंजर्स को तो हमने आल्रेडी जॉम्बी बना दिया है जो भी मेरे सामने आएगा वो तबाह हो जाएगा क्योंकि मेरा खदरनाक सा गॉड्जिला तयारे सब को मारने के लिए मुझे पता था मैं दुनिया का सबसे खदरनाक वेनम्स बन के रहूंगा मैं बन चुका हूँ एक वेनम गॉड्जिला मेरे सारे वेनम जॉम्बी अब हम पूरे अर्थ पर राज कर सकते हैं क्योंकि मैं दुनिया का सबसे खदरनाक वेनम हूँ मेर से खदरनाक कोई नहीं है इस पूरे लॉस सेंटोस को मैं ही तबाह करूंगा थो काईसर अभी मैं अपने घर पे आचुका और अमारा सारा का सामार भी आ चुका है यहां पर लकडी दो दो है और रहिए डशून है और यह वाइट बॉर्ड कब डाओं और यहIC पेपर हमरे साहँ बड़ से हमारा यहाँ पे magic board पूरा का पूरा complete हो गया है पहले से भी बहुत यह अच्छा shining shining लग रहा है इतम चुलो फड़ाफ़ट से बनाते है कि इस पे ऐसी खतरनाक चीज जो कि उस venom के बच्चे को बहुत ही पुरा मारने वाली है और मैंने सोचा है उस कबूदर जैसे venom को मैं खुद venom बनके हराने वाला हूँ आफ़डाफ़ट से drawing बनाते हैं तो काई सर हम आचुके अपने नए नए magic board पर और हम इसमे बनाने वाले बहुत ही जादा खतरनाक वाला venom जो की हरा पाएगा उस कमजोड से venom को वह सही मेरे सामने और बहुत ही जादा कमसर रोने वाला है इस बार उसकी ऐसी बाना मझाऊँगा आज देख लिए ना चलो कई से फढ़ावपर से बनाना शुरू करते हैं सबसे पहला हम इसके हाथ बनाने वाले हैं और इसके खअधरनाक ख़दरनाक पैर इसके पैरों को पड़ाओ पड़ सबनाते हैं और यह दूसरा पैर जिसके नाकुन है थोड़े जादा बड़े इसको पड़ाओ पड़ से उपर लेके चाहेंगे और इसके हात मतलब बहुती बॉडी बिल्डर वाला हाथ है और दर बड़े बड़े ना-कुन और एक बॉडी तोड़ा अलग होना चाहिए इसलिए पड़ावफट से इसको लेके जाते हैं और यहां पर हम बनाएंगे वेनम का मुह और आप सोच लोग एक ही वेनम का मुह बनाने वाले तो आप बिल्कुल गलत सोच लोग जो कि मैंने एक आईडिया लगाया क्यों ना चार चार वेनम के म मुह लगाया जाए इस खदर राक से चीज में वड़ावट से एक मुह ने यहां पर बना दिया और दूसरा मुह यहां पर आने वाला है यह हो गया इसका दूसरा मुह और यह हो गया इसका तीसरा मुह और जोथा मुह पीछे बनेगा तो इसको थोड़ा पीछे मनाएंगे तो इसको यहां पर ऐसे कर देते हैं और इसको यहां पर पूरा का पूरा मूँ ओने वाला है तो यह इसका मूँ बन गया और इसमें ओने वाले हैं खतरनाक खतरनाक दाज जो कि किसी को भी कच्छा जबा सकते हैं तो फड़ावट से इसको बना देते हैं और इसके दाज बन चुके और इसको भी थोड़े से दाज देते हैं बिना दाज का वैनम थोड़ा अजीब सा लगेगा है पोपला क्या करेगा पता नहीं तो इसको फड़ावड़ से दाथ दे देते हैं यहां पर भी हमने इसको दाथ दे दिये और काईजर यह कंप्रिट हो गया है पीछे वाले को भी आखिर में दाथ दे देंगे तो काईजर थोचे टेक्सर वैक्सर तो बनते हैं ऐसे लगना चाहिए कि खतरनाक सा वै इसको दे देते हैं यह ले बेटा स्पाइक्स ले ले और हमने इसको यहां पर कंप्रियेट कर दिया है तोड़े से टेक्सर एम इसके बॉड़ी पर यहां पर देने वाले और इसके पैरों के नाकून भी बहुत ही खतरनाक औरे वाले आप देख से तो इनको जो कला तो यह मारा हो गया इस पर थोड़े थोड़े स्पाइक्स लगा देता है ताकि इसके पैर भी बहुत ही ज्यादा क्थरनाक लगे इस तरह भी मतलब जो सांट के ऊपर यार जो उसके सीइंग होते ना वैसे इसके पैरों में और हाथों में लगा दिये और पूरी बॉड़ी पूरीग साधने वाले और ये सबका सभं कर एंगे ऋ रोडेड़ आ अरिसके नाकोन बहुत ही कर दो कर देते तेहें ब्लू उसके नाकून वापशाइस पूर यहां पर यह कम्प्लीट हो चुगा ब्लैक कलर का तेखो वाई किता खतरणाग लग रहा है यह बहुती जादा लग रहा है रुक चाब इसका मूह के अंदर का रैड होगा और बार से ब्लैक बॉट का तरण लगा है और गैसर मैं एक और चाहिए वह ना मैं इसको पूर। रैड करने वाला हूं और इसके मूह के करेंगे यलो वाओ क्या हजीब सा लग रहा है बेरे क्या से रैडी तरह लग रहा है और एक और मूं होने वाला है मारा खतर्नाक सा यलो गरिए इसका मूं अंदर से रैड और तु कि अभी आप देशों दिए कि इसना ज्यादा मस्त लगने लग गया पीछे हमाला हैंठ में कम को अम कलर करेंगे blue और काईजर यहां पर पूरा कप्लीट हो चुका है और हमस्की बढ़ाएंगे बावर तो काईजर ने वैनम तो बढ़ा हमको साइस चाहिए इसकी 100 अंड्रेड मीटर बहुत ही जाधा बड़ा पावर चाहिए हमें इसको 100 गुना जितनी पावर है वह 100 गुना बढ़ जाए और काईजर हमारा यहां पर वैनम और काईजर हमारी ट्रॉइंग यहां पर कंप्लीट हो चुकी आप देख सेक्तों कितने जाधा कहतर नाग लग रहे मेरे पास है चार-चार मुंडी वाले वैनम एक हे ब्लैक एक ग्रीन एक वाइट और एक रेड और हमारी बोडी भी बहुत ही जाला खतरनाक हो चुकी है और मैं जाने वाला हूं उस छोटे से वैनम से बिल्कुर थपड़ वारू है एक ही वारी में वो मरने वाला है चलो देखा सब तो वह बहुत ही चोटा सा था हा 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 फ्रेंक्लिन मेरे प्यारे दोस्त ए मुझे अपना दोस्त मन बोल मैं तरा दोस्त नहीं हूं फ्रेंक्लिन मुझे ऐसा बनाने में तुमने मेरी बहुत मदद की मैंने मैंने कौन सी मदद करी जो मीटियरोइट की बारिश ह ती उसमें से मैंने भी पेपर निकाल के अपना ड्रॉइंग मैजिक बोड बेनाया और मैं इतना खतरनाक हो गया अरे काई सर वो मीटियोनेट की बार इस तो मैंने खुद के लिए कर आया थी पर ये वैनम के बच्चे को इसके बार है पता था पर कोई बाती आप टेंक्शन मत क्वार ये ले हरी कोई सर य तो उ यह फाकल हो गया लगता हूं कि तो यसी आप गिति रुक्चा रुक्चा कहा जा रहा है मैंसे ब्र QUE ने छोड़ने वाला वाला इस के पोरा का पूरा लॉस मैं नहीं छोड़ूगा Frank Lin dengan Los Santos पराज करूंगा उसके बाद मैं पूरी अर्थ पराज करूंगा पर लाज और बाट्वे रा खर लियो पर ने पहके जा रहा है जिसको पहक रहा है इसको पांपनी में ज़रूर ले के जांगा इसको पानी में ले के जा के मारूँ आ भूलती पर पानी के अंदर तुम लेका सोचा मैं इसे मठ जाओंगा मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा यह यह लो अबे तुम्हें नहीं चोड़ने वाला रुगजा रुगजा काजर है अरे बागो यह तो मेरे पीचे पढ़ गया अरे नहीं एक सगेड मुझे लॉसें टॉसको बचा आप इसको कमसूर नहीं कर सकते हो अगर आप वीडियो को लाइक करोगे तो जितनी जादा वीडियो को लाइक करोगे उतना जादा यह कमसूर होने वाला है देखो यह दिये दिये कमसूर होने भी लग गया है चल्दी चल्दी वीडियो को लाइक करते जाओ ताकि मैं इसको पूरा कमसूर करके मार दूँ और कामेंट में लिखते ना वैनम हार जा तभी यह जल्दी जल्दी हारेगा वरना ही बहुत ही टाइम से मुझे पका रहा है अब मैं तुझे खतम करें बिना यहां से नहीं छोड़ने वाला यह ले यह ले तो काई जरी सही में बहुत ही ज़दा कमसूर हो गया है इसका कुछ लास्टाइम ही बचाए तो फड़ाफर से कमेंट कर दो वैनम इस दा लूसर वैनम इस दा लूसर और मैं इसको बाहर भैक और काईसर हमने वैनम को आखिरकार लॉस से बार फैक दिया है उसके हलाद इतनी खराब है वो कभी उट भी नहीं पाएगा और पानी के अंदर जादा देर रहने से वो मढ़ जाएगा तो काईसर वैनम की स्टोरी हमने खतम कर दिये और हमारा लॉस सेंटाउस वापे से अगली वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई